तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका arup talk में। मैं हूं arup, आपका दोस्त, लेके हाजिर हूं आपके पास एक नए वीडियो के साथ। अगर दोस्तों आप चाहते हैं अपने जीमेल अकाउंट के सारे मेल्स को डाउनलोड करना और उसे लोकली अपने कंप्यूटर या फिर अपने मोबाइल फोन में स्टोर करके रखना, तो आज का ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। आज इस वीडियो में दोस्तों हम जानने वाले हैं वो प्रोसेस जिस प्रोसेस के माध्यम से हम अपने जीमेल अकाउंट के सारे मेल्स को डाउनलोड करके अपने कंप्यूटर या फिर अपने मोबाइल फोन में लोकली स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें ताकि इस चैनल में आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको हमेशा मिलती रहे। जीमेल अकाउंट के सारे मेल्स को डाउनलोड करके अपने लैपटॉप, मोबाइल फोन, डेस्कटॉप किसी में भी लोकली स्टोर करके रखना चाहते हैं तो जाहिर सी बात है सबसे पहले हमें अपने जीमेल अकाउंट में लॉगिन करना होगा। तो एक बार दोस्तों आप अपने जीमेल अकाउंट में लॉगिन कर लीजिए, चाहे अपने कंप्यूटर से या फिर अपने मोबाइल फोन से। जैसे ही आप अपने जीमेल अकाउंट में लॉगिन कर लेंगे, जिस तरह से देख पा रहे हैं मैंने यहाँ पर अभी अपने जीमेल अकाउंट में लॉगिन कर लिया है। एक बार आपने लॉगिन कर लिया, then आपको टॉप राइट कॉर्नर पे आपको जाना है अपने जीमेल अकाउंट के लोगो पे, और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगी मैनेज your Google account. आपको मैनेज your Google account पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही एक न्यू टैब में आपके सामने कुछ ऑप्शंस आ जाएंगे। लेफ्ट साइड में आपको कुछ ऑप्शंस मिलेगी, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगी डाटा एंड प्राइवेसी, इसी पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही इस ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे तो राइट साइड में डाटा एंड प्राइवेसी के कुछ फीचर्स आपको यहाँ पर दिखने लगेगी। आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है और नीचे आते ही आपको यहाँ पर मिल जाएगी डाउनलोड और डिलीट your data, और इसी में आपको मिलेगी डाउनलोड your data. आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद कुछ आपको सेटिंग्स यहाँ पे करना है जिसे आपको ध्यान से देखनी है। जैसे आप इस ऑप्शन में आ जाएंगे, नीचे आपको स्क्रॉल करते हुए आना है तो यहाँ पर आपको ढेरों ऑप्शंस मिलेगी अपने जीमेल अकाउंट का जिसका डाटा आप डाउनलोड करना चाहते हैं। For example Android device configuration services का डाटा अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं, बाय डिफॉल्ट ये चेक है, अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसको चेक रहने दें। आर्ट एंड कल्चर, कैलेंडर, इसके अलावा और भी बहुत सारा डाटा गूगल क्रोम का हो गया। इसके अलावा अगर हम नीचे आते हैं तो और भी बहुत सारा डाटा हमको यहाँ पर मिलेगी जो हमारे जीमेल अकाउंट से एसोसिएटेड है। हमें कुछ नहीं करना है, सिंपली ऊपर आना है और ऊपर आने के बाद यहाँ पर डिसलेक्ट ऑल, इस पे हमें क्लिक करना है। जैसे इस पे हम क्लिक कर देंगे तो हमारे पास जितने भी ऑप्शंस यहाँ पे सिलेक्टेड थे वो सारा डिसलेक्ट हो जाएगी। अभी हमें इसी में से हमें स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आना है और यहाँ हमें एक ऑप्शन मिलेगी मेल, इस ऑप्शन को हमें चेक करना है। अगर आप मेल के अलावा भी और भी बहुत सारे डाटा को अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो जिस जिस डाटा को आप डाउनलोड करना चाहते हैं उसे चेक कर लें और जिसको नहीं करना चाहते उसे अनचेक रहने दें। यहाँ पर फिलहाल हम मेल के बारे में ही जानने वाले हैं, इसलिए मेल को ही यहाँ पर सिर्फ हम चेक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगी ऑल मेल डाटा इंक्लूडेड, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर जो भी आपका मेल में लेबल्स बने हुए हैं, फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पर by default chat, draft, inbox, sent item, ये सारा सिलेक्टेड है। अगर आप चाहते हैं इनके अलावा और भी किसी चीज को सिलेक्ट करना तो उसके लिए आपको यहाँ से सबसे पहले इसे डिसलेक्ट करना है, देन आपको जिसको भी सिलेक्ट करना है उसे आप सिलेक्ट कर लें। उसके बाद फिर आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पर मिलेगी ओके, आपको इस ओके पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके पे क्लिक कर देंगे देन हमें स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पर हमें एक बटन मिलेगी नेक्स्ट स्टेप, इस पे हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमें थोड़ा सा यहाँ से स्क्रॉल करना है और यहाँ पर हमें मिलेगी एक्सपोर्ट वंस और यहाँ पर आपको मिलेगी export every two months for one year. मतलब अगर आप चाहते हैं हर दो महीने में जीमेल का सारा डाटा ऑटोमेटिकली जो है आपके पास एक्सपोर्ट हो जाए, आप उसको लोकली स्टोर कर सकें, तो आपको ये ऑप्शन सेलेक्ट करनी है। फिलहाल हम यहाँ पे एक्सपोर्ट वंस में ही चलेंगे। उसके बाद जैसे हम थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर हमें मिलेगी फाइल टाइप एंड साइज। यहाँ से हमें जिप को ही सिलेक्ट करना है, बाय डिफॉल्ट ये जिप सिलेक्टेड है, इसे जिप ही रहने देना है। उसके बाद नीचे हमें मिलेगी यहाँ पर दो जीबी बाय डिफॉल्ट है, यह है export larger than this file size will split into multiple files. मतलब जो है यहाँ पर आप जितना जीबी सिलेक्ट करेंगे, एक जीबी, दो जीबी, चार जीबी, दस जीबी, पचास जीबी तक है। जैसे यहाँ पे दो जीबी का फाइल सिलेक्टेड है, अगर मान लीजिए आपका जीमेल अकाउंट का सारा डाटा मिला के अगर पाँच जीबी का होता है तो दो जीबी का एक फाइल बनाएगा, उसके बाद बाकी मल्टीपल फाइल्स में ये स्प्लिट कर देगा, दो जीबी, दो जीबी, एक जीबी, इस तरह से मल्टीपल फाइल्स में वो स्प्लिट कर देगा। अगर आप इसको तीन जीबी करते हैं, चार जीबी करते हैं, तो क्या होगा, एक फाइल आपका चार जीबी का होगा। तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे दो जीबी है, हम इसे दो जीबी ही रहने देंगे। उसके बाद हमें यहाँ पर ऑप्शन मिलेगी क्रिएट एक्सपोर्ट, इस पे हमें क्लिक करना है। जैसे इस पे हम क्लिक कर देंगे गूगल आपके एक्सपोर्ट होने की कॉपी बनाएगा। यहाँ पे मेरे इस जीमेल अकाउंट में एक बहुत ही कम डाटा था, इसलिए बहुत ही जल्दी हो गया। अगर आपका जीमेल अकाउंट का डाटा काफी ज्यादा है तो इसमें आपका टाइम लग सकता है एक्सपोर्ट होने में, तो ये डाउनलोड का ऑप्शन हो सकता है कि आपको इतना जल्दी ना मिले। अगर ऐसा है तो फिर आप यहाँ से सिंपली निकल सकते हैं और जैसे ही आपका डाटा कंप्लीटली प्रिपेयर हो जाएगा उसके बाद आपके मेल पे एक मेल आएगा गूगल के तरफ से। आपको सिंपली इस मेल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगी डाउनलोड योर फाइल्स, आपको इस पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका जीमेल का सारा मेल का डाटा डाउनलोड हो जाएगा आपके कंप्यूटर सिस्टम में। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने जीमेल अकाउंट के किसी भी डाटा को, चाहे वो मेल का डाटा हो, आपका कॉन्टैक्ट का डाटा हो या फिर कोई अदर जीमेल सर्विस का डाटा हो, उसे सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल फोन या फिर लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप में और लोकली उसे स्टोर करके रख सकते हैं। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा वीडियो के नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल को दोस्तों अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगले वीडियो में, तब तक बाय एंड टेक केयर।